नमस्कार, आप देख रहे हैं खास मुलाकात और आपके साथ मैं हूं आशीष तिवारी। खास मुलाकात में आज हम आपसे मुलाकात कराने जा रहे हैं एक उभरती हुई राष्ट्रीय पार्टी के प्रदेशाध्यक्ष से। जी हां, मैं बात कर रहा हूं राजस्थान के aam aadmi party के प्रदेशाध्यक्ष naveen paliwal जी की। इस वक्त A1TV के स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं प्रदेशाध्यक्ष naveen paliwal जी। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका A1TV के स्टूडियो में।
नमस्कार, बधाई आपको A1TV में पधारने के लिए और बहुत बढ़िया है, बहुत अच्छा लगा आपके स्टूडियो में आके। आपकी सारी टीम को धन्यवाद देता हूँ।
जी नवीन जी, आ, सबसे पहला सवाल मेरा व्यक्तिगत आपसे रहेगा।
और
aam aadmi party का दामन आपने थामा और व्यापारिक पृष्ठभूमि से आप आते हैं, राजनीति में आप उतरे हैं। पहले व्यक्तिगत आप अपने बारे में बताएं कि aam aadmi party का दामन क्यों थामा और इतनी बड़ी जिम्मेदारी भी आपको मिली है।
देखिए, मैं बहुत छोटी सी उम्र में, चौदह साल की उम्र में व्यापार में आ गया था। पारिवारिक परिस्थितियां थी, उसके कारण व्यापार में आए थे। लेकिन जिस तरह से मैंने अपने परिवार में देखा और जिस तरह से इस देश की व्यवस्था है कि एक आम आदमी जिस तरह से काम करना चाहता है उसको काम नहीं दे रहा। मेरा महत्वपूर्ण जो था काम आने का, राजनीति में आने का था कि मैंने एक लड़ाई अपने परिवार में, देश के अंदर जो हमारी न्याय व्यवस्था है, उस न्याय व्यवस्था के कारण मेरे पिताजी ने प्रॉपर्टी के, संपत्ति के विवाद में लगभग इस देश में पैंतीस साल, मतलब मेरी उम्र तो लगभग पचपन साल की होने जा रही है, लेकिन मैंने अपने परिवार में पैंतीस साल अपने पिताजी को मुकदमा लड़ते देखा और उनके एक्सपायर होने के बाद उस प्रॉपर्टी के चक्कर में उनका मर्डर हुआ, आप देखिए। और उसके बाद दो हज़ार से पंद्रह वर्ष, दो हज़ार पंद्रह तक मैंने उस मुकदमे को लड़ा। तो मेरे मन में एक चीज आई कि इस देश की क्या व्यवस्था है कि पंद्रह साल, पंद्रह से मतलब पंद्रह साल मैंने लड़ा, पैंतीस साल हमारे पिताजी ने मुकदमा लड़ा, मतलब पचास साल में एक मुकदमे का डिसीजन नहीं होता है, जबकि एक बच्चा जो जवान अठारह साल में जवान हो जाता है और साठ पैंसठ साल में बुजुर्ग की स्थिति में चला जाता है। तो आखिर हम इस देश के अंदर जो जी रहे हैं, किस व्यवस्था में जी रहे हैं? इस परिवर्तन को लेकर मैंने हम लोग आए पार्टी में। और सबसे बड़ी बात है, मैं राजस्थान में छियासी से कोटा में रह रहा हूँ और एक राजस्थान के अंदर मैंने देखा है कि जिस तरह से एक आम आदमी को सरकारी विभाग में काम कराने के लिए जाना पड़ता है और जिस तरह से उसके सरकार जूते के साथ अधिकारी को जाओ, तारीख, जैसे न्यायालय में हम लोग जाते हैं तारीख पर तारीख मिलती है, ऐसे ही सरकारी विभागों में जाओ अवशासन का अवशासन मिलता है।
जी,
तो मन में एक इच्छा थी कि राजस्थान के अंदर और हमारे देश के अंदर बदलाव आना चाहिए। उस मिशन को लेकर जब अरविंद जी ने पार्टी बनाई, इससे पहले रामदेव जी ने देश को एक आशा की किरण जगाई थी कि हम देश के अंदर बदलाव लाएंगे। तो मैं रामदेव जी के साथ, जिस दिन रामदेव जी जंतर मंतर पर दिल्ली पर अनशन बैठे हुए थे, उनके समर्थन में मैं कोटा कलेक्ट्रेट के बाहर अनशन पर बैठा हुआ था। और जब रामदेव जी मंच छोड़ के महिलाओं के कपड़े पहन के भाग गए तो हमारा भी कोटा में अनशन टूट गया था। उसके बाद अन्ना हजारे के नेतृत्व में जब आंदोलन हुआ देश में भ्रष्टाचार के खिलाफ, तो मैंने अन्ना हजारे जी के समर्थन में आंदोलन का समर्थन किया। छब्बीस नवंबर को जब Arvind Kejriwal जी ने दो हज़ार बारह में aam aadmi party बनाई, तो मैं चलकर दिल्ली, कोटा से चलकर दिल्ली गया और मैंने जाकर सबसे पहले अपनी सदस्यता ली और उस दिन के बाद से आज तक मैं Arvind Kejriwal aam aadmi party के साथ हूँ। और आज Arvind Kejriwal जी के कामों को देखकर ऐसा महसूस होता है कि देश की जनता को सिर्फ एक विकल्प, एक व्यवस्था परिवर्तन Arvind Kejriwal aam aadmi party दे सकती है।
बिल्कुल, और जिस प्रकार से जैसे आपने बताया कि aam aadmi party है और आम आदमी को एक मंच देती है, आपको मंच दिया और प्रदेश अध्यक्ष की जिम्मेदारी आपको सौंपी गई है और बेसिकली उस प्रदेश की जिम्मेदारी सौंपी गई है जो कि काफ़ी चर्चा में रहता है, केंद्र की नज़र हमेशा राजस्थान पे बनी रहती है। बड़ी जिम्मेदारी आपके ऊपर है क्योंकि पैटर्न चला रहा है, एक बार कांग्रेस, एक बार बीजेपी, एक बार कांग्रेस, एक बार बीजेपी। तो ऐसी परिस्थिति में, ऐसी स्थिति में आपको क्या लगता है, राजस्थान का चुनाव आपके सामने है और पहली चुनौती, छह महीने पहले आपकी नियुक्ति हुई है, प्रदेशाध्यक्ष की जिम्मेदारी आपको दी गई है, तो ऐसे में अब जो चुनौती है उसको किस प्रकार से आप देखते हैं राजस्थान की चुनौती को?
देखिए, जब मैं aam aadmi party के साथ जुड़ा था तो उसके बाद मैंने पहला चुनाव 2013 में लोकसभा का लड़वाया था और हमारे डॉक्टर बीरेंद्र सिंह जी जो थे, जो एसएमएस के चीफ थे, जिन्होंने सरकारी से नौकरी लेके एक अपने मतलब इतना महत्वपूर्ण पद को त्याग करके aam aadmi party ज्वाइन करी थी। उन जैसे हजारों क्रांतिकारी हैं जो aam aadmi party में एक बदलाव की आशा से लेकर जुड़े थे। और 2013 में हम लोगों ने लोकसभा चुनाव लड़ा और हमारे प्रत्याशी को पचपन हजार वोट मिले थे जयपुर ग्रामीण के अंदर लोकसभा में। तो हम लोग पूरे मिशन के साथ लगे हुए थे और मुझे बहुत खुशी होती है कि जो पौधा हमने दो, 2012 में लगाया था, जिस पौधे को बड़ा होने के लिए हम लोग इंतजार कर रहे थे, वो पौधा आज डे बाई डे बड़ा हो रहा है। दिल्ली, दिल्ली के बाद पंजाब, और दिल्ली में आप देख लीजिए एक बार नहीं हम तीन बार जीत के आए हैं और चौथी बार एमसीडी के बीच में भी दिल्ली की जनता ने हम लोगों को भरपूर समर्थन दिया है। उसके बाद पंजाब में हम जीत कर आए हैं। और राजस्थान की मैं बात करूंगा तो 2013 में लोकसभा चुनाव जिस समय हुए थे उस समय हम लोग कोटा में काम कर रहे थे। उसके बाद मुझे संभाग लेवल पे जिम्मेदारी दी गई। मैं टोंक सवाई माधोपुर का संभाग प्रभारी भी रहा, मैंने पूरा टोंक सवाई माधोपुर में काम किया है। उसके बाद लोकसभा के बाद हम लोगों ने पूरे राजस्थान के अंदर आम आदमी परिवर्तन यात्रा निकाली थी, जिसमें मैं खुद स्वयं अपनी गाड़ियों के साथ, अपने साथियों के साथ, टीम के साथ, 100-200 लोगों की टीम के साथ हम लोग पूरे राजस्थान में घूमे थे। 2013 का मैं एक वाक्य बताता हूँ कि हमने एक गांव में जाके चाय पी थी और उस गांव में उस व्यक्ति से पूछा था कि भाई क्या Arvind Kejriwal को जानते हो?
जी।
उसने कहा हाँ जानते हैं। लेकिन उससे पूछा कि क्या आप aam aadmi party को जानते हो? तो उसने कहा aam aadmi party को नहीं जानते हैं। तो आप ये सोचिए, जब 2012 और 13 के अंदर Arvind Kejriwal को एक गांव का एक आम आदमी जान रहा है, तो आज 9 साल में हमारे दिल्ली के काम, हमारी दिल्ली में जिस तरह से हमने दिल्ली के अंदर परिवर्तन किया है और उस परिवर्तन को देखकर आज राजस्थान ही, राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी व अन्य राज्य जितने भी प्रदेश हैं, सबके मुख्यमंत्री उन्हीं कामों पर काम कर रहे हैं। जो हम लोग कहते थे, जो लोग बाग कहते थे कि ऐसा नहीं हो सकता है। मैं जिस समय दिल्ली, कोटा से चल के दिल्ली जाता था पहले चुनाव पर प्रचार करने के लिए, तो हमारे भाई, हमारे दोस्त, हमारे रिश्तेदार, हमारे दिल्ली में व्यापारी यही कहा करते थे कि राजनीतिक पार्टियां आती रहती हैं, जाती रहती हैं, कुछ नहीं होगा पालीवाल जी, बेकार समय बर्बाद कर रहे हो। लेकिन आज मुझे खुशी होती है कि हम लोगों ने जो पौधा लगाया था वो पौधा आज बड़ा हो गया है और आज राजस्थान के अंदर हम उस पौधे को बड़ा करके परिवर्तन की लड़ाई बहुत मजबूती के साथ लड़ने जा रहे हैं। और मेरा मानना है कि इस बार राजस्थान के अंदर परिवर्तन आएगा। बड़े-बड़े जो अपने को विधायक कहते हैं, जो अपने को सांसद कहते हैं कि मैं 5 बार का विधायक हूँ, मैं 2 बार 3 बार का सांसद हूँ, उनके सिंहासन को डोलने का काम एक आम आदमी करेगा, ये मेरा पूरा विश्वास है।
बिल्कुल, जैसा आप बता रहे हैं कि aam aadmi party पूरे दमखम के साथ में चुनाव लड़ने जा रही है। पहले सुनने में आ रहा था कि कुछ चुनिंदा सीटों पर aam aadmi party चुनाव लड़ेगी, तो क्या पूरे 200 विधानसभा सीटों पर चुनाव लड़ने का इरादा है?
नहीं, देखिए, हम लोग पूरे 200 विधानसभाओं में ही चुनाव लड़ रहे हैं मजबूती के साथ। ये अफवाहों का बाजार रहता है, लेकिन मैं जिस दिन से प्रदेश अध्यक्ष बना हूँ उस दिन से बराबर मंच में ये कह रहा हूँ कि aam aadmi party 200 विधानसभाओं में चुनाव लड़ेगी, मजबूती के साथ लड़ेगी। और अगर राजस्थान की जनता आम आदमी को प्यार देगी, अपना समर्थन देगी, तो मुझे पूरा विश्वास है राजस्थान के अंदर इस बार aam aadmi party की सरकार बनेगी। और हम जिस तरह हम दिल्ली और पंजाब में जनता के हितों के काम कर रहे हैं, वो काम हम, हम राजस्थान की जनता के लिए भी कर सकेंगे।
बिल्कुल, जिस प्रकार से आचार संहिता लगाई गई, चुनाव की घोषणा कर दी गई, बीजेपी ने पहली सूची जारी कर दी, इकतालीस प्रत्याशी घोषित कर दिए, कांग्रेस की भी सूची बहुत जल्द आने वाली है, तो कहीं न कहीं इस एडवांटेज से पीछे नहीं रह गई aam aadmi party?
नहीं नहीं, देखिए, aam aadmi party किसी भी एडवांटेज से पीछे नहीं रहती है, क्योंकि aam aadmi party आम लोगों की पार्टी है। आज आप देख लीजिए, राजस्थान की मैं बात करूंगा, राजस्थान में सबके छिहत्तर सतहत्तर साल हो रहे हैं, 50 साल कांग्रेस ने राज किया है और 19 साल भाजपा ने राज किया है। अगर आज इन दोनों पार्टियों ने राजस्थान को एक अच्छा शासन दिया होता, राजस्थान को भ्रष्टाचार मुक्त बनाया, तो aam aadmi party की जरूरत ही नहीं होती। आप ये बताइए, क्यों aam aadmi party की जरूरत पड़ी? पूरे देश को aam aadmi party की जरूरत पड़ी, क्योंकि पूरे देश की जनता इन दोनों पार्टियों से, चाहे भाजपा हो चाहे कांग्रेस हो, चाहे गहलोत जी हो चाहे वसुंधरा राजे हो, आप देखिए मिल बांट के राज कर रहे हैं। आप बताइए, आज मुझे याद आता है जिस समय 2013 में हमारी पहली बार अरविंद जी चुन के आए थे दिल्ली में, तो मैंने कोटा के अंदर अपने जो हमारे आज लोकसभा के अध्यक्ष ओम बिरला जी बने हुए हैं, उनको पुलिस गाड़ी में घूमते देखा था। आप देखिए, वो भी एक आम आदमी बन के घूमने लग गए थे, लेकिन समय के हिसाब से आप देखिए बदलाव आया।
तो मैं ये कह रहा हूँ कि हमारे जो नेता हैं, जो हम कल्पना करते हैं कि भाई एक आम आदमी अपने नेता को चुनता है, नेता को चुनता है, सरकार को चुनता है, इसलिए चुनता है कि उसके परिवार का जीवन बढ़िया तरीके से गुजरे, एक सुख शांति का माहौल हो, किसी तरह का डर बंद नहीं हो। लेकिन अब लोग बाग ये पार्टियां क्या कर रही हैं, आप कांग्रेस की बात देख लीजिए, राजस्थान में विधायकों को खरीदने में, आप ये बताइए 2018 में गहलोत जी चुनकर आए, गहलोत जी को चुनकर आते ही सबसे पहली शपथ लेनी चाहिए थी आम जनता के हितों के काम करने के लिए, भ्रष्टाचार को खत्म करने की बात करनी चाहिए थी, किसानों के मुद्दे पर बात करनी चाहिए थी, बेरोजगारों को रोजगार देने के सिलसिले में बात करनी चाहिए थी, लेकिन कुछ नहीं किया। आप देखिए, जबकि मैं एक आपको वाकया बताता हूँ, 2012 में अशोक गहलोत जी ने एक बहुत बढ़िया कानून बनाया था, राजस्थान जन सुनवाई कानून 2012। वो aam aadmi party के जीत के बाद जिस तरह से अरविंद जी ने दिल्ली के अंदर उनचास दिन का शासन किया था, कि अरविंद जी के उनचास दिन के शासन पे दिल्ली की जनता ये कहने लगी थी कि साहब आम आदमी आ गया है, Arvind Kejriwal आ गया, लोग वाग रिश्वत लेने से डरने लगे थे। एक पुलिस वाला भी आम आदमी से रिश्वत लेने से घबरा रहा था। और उनचास दिन के शासन की बदौलत ही आज Arvind Kejriwal को दिल्ली की जनता ने इतना बड़ा मौका दिया है कि आज हिंदुस्तान ही नहीं पूरे विश्व के कोने कोने पे Arvind Kejriwal के कामों की चर्चा हो रही है। तो ये बदलाव था, हम लोग इस बदलाव के लेके आए थे और हम लोगों का एक सपना था, वो सपना आज पूरी तरह से पूरा हो रहा है। मुझे पूरा विश्वास है राजस्थान में भी इस बार हमारा सपना पूरा होगा। हम पूरी 200 विधानसभाओं में मजबूती के साथ चुनाव लड़ रहे हैं और मतलब मेरा तो कटु विश्वास है, मान लीजिए कि राजस्थान की जनता इस बार मौका देगी और हमारा ही सीएम बनेगा, हम ही सरकार बनाएंगे और राजस्थान विधानसभा के अंदर पहली बार आम आदमी की दस्तक होगी।
जी बिल्कुल, naveen paliwal जी से लगातार चर्चा का दौर जारी रहेगा। खास मुलाकात में वक्त तो चला है एक छोटे ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है। ब्रेक पर जाने से पहले चर्चा हो रही थी aam aadmi party के प्रदेश अध्यक्ष naveen paliwal जी से। उनका दावा था 200 सीटों पर चुनाव लड़ेंगे और दमखम के साथ चुनाव मैदान में जाएंगे। उन्होंने कहा कि भ्रष्टाचार के खिलाफ उनकी लड़ाई है। नवीन जी, भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई आप लड़ रहे हैं और ईडी की रेड आम आदमी के नेताओं पर पड़ रही है, क्या कहेंगे?
देखिए, जब भी कोई आवाज़ उठती है तो उसको दाबने की कोशिश की जाती है, वही कंडीशन है आज। आज aam aadmi party की आवाज़ जितनी बुलंद होती जा रही है, मोदी जी उसको दाबने की कोशिश कर रहे हैं। आप बताइए, जब एक आम आदमी चुनकर भेजता है, आप देखिए मध्य प्रदेश का उदाहरण दे लीजिए कि मध्य प्रदेश के अंदर जनता ने चुना था कांग्रेस को, सरकार किसकी बन गई? भाजपा की। महाराष्ट्र के अंदर भी उदाहरण देख लीजिए, चुना शिवसेना को तो सरकार किसकी राज कर रही है? भाजपा की। तो भाजपा जिस तरह से तानाशाही रवैया अपना रही है, वो सोच रही है कि इस पार्टी को ख़त्म कर दिया जाए। जिस तरह से दिल्ली के अंदर आप देख लीजिए, हमारे मोहल्ला क्लिनिक बनाने वाले हमारे जो स्वास्थ्य मंत्री थे सत्येंद्र जैन जी को जेल के अंदर डाल रखा है, साल भर हो गया है। बताइए, आज मनीष सिसोदिया जी जिन्होंने पूरे दिल्ली के अंदर नहीं पूरे हिंदुस्तान के अंदर एक शिक्षा का एक मॉडल पेश किया, आज उनको जेल के अंदर डाल रखा है। और अभी ताज़ा घटनाक्रम है कि राज्यसभा के अंदर हमारे राज्यसभा सांसद संजय सिंह जी ने देश की महिलाओं के खिलाफ जो मणिपुर में घटना हुई उसके खिलाफ कितनी बुलंद आवाज़ राज्यसभा के अंदर उठाई, आज उनको जेल के अंदर डाल दिया गया है। तो जिस तरह से इस दबा आवाज़ को दबाने के लिए ईडी और सीबीआई का उपयोग किया जा रहा है, मेरा मानना है ये आवाज़ दबने वाली नहीं है। जितना इस आवाज़ को दाबने की कोशिश की जाएगी उतना ही आवाज़ ये पूरे राजस्थान ही नहीं पूरे हिंदुस्तान के कोने कोने पर फैलेगी। तो हम लोग क्रांतिकारी हैं, हम लोग भगत सिंह की तरह लड़ना जानते हैं, हम इस देश के अंदर बदलाव की लड़ाई लड़ने के लिए आए हैं, हम राजनीति करने के लिए नहीं आए। अगर राजनीति करना होता, पैसा कमाना हमारा मकसद होता, तो हम लोग भी भाजपा और कांग्रेस में होते, aam aadmi party की जरूरत क्या होती। तो हम लोग क्रांतिकारी हैं, हम लोग किसी भी तरह चाहे जितना भी सीबीआई करते हैं, ईडी करते हैं, हम लोग डरने वाले नहीं हैं। मैं एक आपको वाक्य बताता हूँ। देखिए, कोटा में हमारे जब दिल्ली में पार्टी बनी थी और हम लोगों ने वीआईपी कल्चर का विरोध किया था, तो हमने कोटा में भी अपने महापौर को कई बार हम लोगों ने ज्ञापन दिया था कि साहब ये लोग लाल बत्ती के ऑथोराइज नहीं है, इनकी लाल बत्ती हटाई जाए। लेकिन प्रशासन, कलेक्टर हिम्मत ही नहीं करता है अपने विधायकों के और इनके खिलाफ बोलने की। तो मैंने खुद अपने 10-12 साथियों के साथ कोटा के चौराहे, भरे चौराहे पर उनकी लाल बत्ती का विरोध किया था। और उस समय की जो तत्कालीन उप महापौर थी सुनीता व्यास, सुनीता व्यास जी ने हमारे ऊपर केस दर्ज किया था महिला छेड़छाड़ का। आप बताइए, लाखों लोगों की मौजूदगी में वीडियो बना, सब कुछ है, उसके बावजूद महिला छेड़छाड़ का केस हम, हम जैसे 10-12 का, जिसके कारण हम 10-12 दिन की जेल भी काट के आए। तो ये व्यवस्था है, तो कोई आवाज़ उठती है उसको दबाने की कोशिश की जाती है। और देखिए, मैं इतिहास का स्टूडेंट हूँ, इतिहास में लिखा हुआ है कि जब कोई सभ्यता अपने चरमोत्कर्ष पर पहुंच जाती है उसका कुदरत खुद विनाश सुनिश्चित कर देती है। तो भ्रष्टाचार के यही हालात है। इस देश के अंदर भ्रष्टाचार इतना कण कण में फैल चुका है तो कुदरत खुद उसको सुनिश्चित करेगी। इसी के लिए aam aadmi party का जन्म हुआ है।
बिल्कुल। आपकी लड़ाई जो है भ्रष्टाचार के खिलाफ है, आपने जितने भी जो आरोप लगाए वो केंद्र से रिलेटेड आपने आरोप लगाए, बीजेपी पर आपके आरोप रहे, लेकिन अब चुनाव में जाना है राजस्थान के चुनाव में, राजस्थान के चुनाव में राजस्थान में कांग्रेस की सर, सरकार है, तो क्या लगता है क्या आपके जो आरोप हैं वो कांग्रेस सरकार पर भी हैं?
नहीं, बिल्कुल। देखिए, केजरीवाल जी की जितनी भी गारंटियां थी, हम लोग, सबसे बड़ी बात है कि हिंदुस्तान की राजनीति में हम लोग गारंटी देते हैं, केजरीवाल जी गारंटी देते हैं और गारंटी का मतलब है जो कहा वो करके दिखाना है। जैसे हमने दिल्ली में सबसे पहले चुनाव लड़ा था, हमने बिजली फ्री की गारंटी दी थी, आने के बाद हमने बिजली फ्री दी, दिल्ली की जनता को 200 यूनिट फ्री दी। पंजाब के अंदर देख लीजिए, हमने 300 यूनिट का वादा किया था और जीतने के बाद हमने 300 यूनिट बिजली फ्री कर दी। ऐसे ही हमने दिल्ली के अंदर मोहल्ला क्लिनिक का वादा किया था, पंजाब के अंदर मोहल्ला क्लिनिक का, आज हमारी साल भर की पंजाब में सरकार है, हमने पंजाब में 500 से ज़्यादा मोहल्ला क्लिनिक बना दिए जनता के लिए। लेकिन राजस्थान की बात करेंगे 2013 में भी जब गहलोत जी चुनकर आए थे, गहलोत जी ने जनता क्लिनिक का वादा किया था। उसके बाद 2018 में वो सरकार नहीं आ पाई। 2018 में जब गहलोत जी चुन के आए, उन्होंने जनता क्लिनिक का वादा किया था। आप बताइए, साढ़े चार साल हो गया, चुनाव को मात्र एक महीना हो गया है, रह गया है, अब चुनाव होने जा रहे हैं।
जी।
गहलोत जी ने कितनी जनता क्लिनिक बनाई राजस्थान की जनता के लिए? एक भी क्लिनिक नहीं बनी, और कुछ बनी है तो उसमें ना तो डॉक्टर है, ना दवाई है, ना कुछ जांच है किसी भी तरह की।
गहलोत जी कह रहे कि चिरंजीवी योजना दी है मैंने, तो प्रदेश की जनता जाकर के हॉस्पिटल्स में इलाज कराए, मोहल्ला क्लिनिक की जरूरत क्या है?
देखिए, चिरंजीवी योजना उन्होंने दी है, उनको पता है। गहलोत जी से आप कहिए कि कभी जाके सरकारी अस्पताल का मुआयना करें।
प्राइवेट हॉस्पिटल में भी सुविधा दे रहे हैं उससे।
सर, आज अगर प्राइवेट हॉस्पिटल में दे रहे होते तो आपने देखा होगा कुछ दिन पहले पूरे हिंदुस्तान राजस्थान के डॉक्टरों ने हड़ताल की थी। क्या होता है, हॉस्पिटल में योजना देने से काम नहीं हो जाता, पैसा समय पे मिलना चाहिए। प्राइवेट हॉस्पिटल होता है, उनको पैसा समय से नहीं मिलता, वो कार्रवाई नहीं करते। आज भी आप देखिए, किसी अनलोन आप जन, आप किसी भी आम आदमी को भेज दीजिए, हॉस्पिटल वाला टालने की कोशिश करता है।
जी।
क्यों करता है? क्योंकि उसको पैसा नहीं मिलता है समय से, उसको समय से सुविधाएं नहीं मिलती हैं। तो ये व्यवस्थाएं गहलोत जी जो भी कर रहे हैं, गहलोत जी ने आज देखिए पूरे राजस्थान के अंदर भी हमारे जब Arvind Kejriwal जी 18 जून को गंगानगर आए थे, भगवंत मान जी भी आए थे, तो मैंने देखा था कि गहलोत जी ने जितनी घोषणाएं करी हैं, उनके पूरे घोषणाओं के होल्डिंग हमारी सभा पंडाल के चारों तरफ लगा दिए थे। तो ऐसा क्या डर है गहलोत जी को, आप भी बताइए। तो गहलोत जी जितनी घोषणा कर रहे हैं वो नकली केजरीवाल बनकर कर रहे हैं, और अब राजस्थान में असली केजरीवाल आ गया है, जो कहता है वो करके दिखाता है, जो कहा है उन्होंने किया है। गहलोत जी अगर एक भी बता दे मुझे जो उन्होंने कहा करा, भ्रष्टाचार का वादा किया था, खत्म किया गया उन्होंने, नहीं किया ना।
जी बिल्कुल। चुनावी मैदान में आप जाने वाले हैं, सभी पार्टी अपना घोषणा पत्र जारी करती है और aam aadmi party गारंटियां देती है, तो राजस्थान को लेकर के क्या गारंटी आप लेकर के जनता के बीच में जाने वाले हैं? कौन कौन से वादे रहेंगे आपके जनता से?
देखिए, आम आदमी की ज़रूरत जो होती है रोटी, कपड़ा और मकान और रोजगार, उन्हीं को लेकर, उन्हीं गारंटियों को देने के लिए Arvind Kejriwal जी 4 सितंबर को जयपुर में आए थे और उन्होंने राजस्थान की जनता के हितों के लिए 7 गारंटियां दी थी, जो एक आम आदमी के जीवन के लिए बहुत उपयोगी होती हैं।
जी। जी। जी।
हम लोगों की जो पहली गारंटी थी, हमारी गारंटी थी मुफ्त शिक्षा।
जी।
मतलब हर बच्चे को बढ़िया शिक्षा मिलनी चाहिए, मुफ्त शिक्षा मिलनी चाहिए, क्योंकि जब तक हमारे देश के बच्चों को, या राजस्थान की मैं बात करूंगा, राजस्थान के हर बच्चे को अच्छी शिक्षा नहीं मिलेगी, ना तो हमारा राजस्थान नंबर वन बन सकता है, ना हमारा देश नंबर बन सकता है। तो मुफ्त शिक्षा का वादा करके गए थे। दूसरी, हमारी 300 यूनिट बिजली फ्री की वादा करके गए थे। मतलब हमारी सरकार बनती है तो हम राजस्थान की जनता को 300 यूनिट बिजली फ्री देंगे। गहलोत जी ने हमारी नकल करी, पहले 50 यूनिट फिर 100 यूनिट, वो भी चुनाव से साढ़े चार साल बीतने के बाद।
आप ये बताइए। तो हमारी दूसरी है, हम 300 यूनिट बिजली फ्री देंगे। तीसरी हमारी महिलाओं के लिए है, हमारी सरकार बनती है तो राजस्थान में प्रत्येक परिवार में जो भी महिला होगी, बेटी बहू जो भी होगी, अगर एक परिवार में तीन महिलाएं हैं तो तीनों महिलाओं को एक हज़ार रुपये महीने के हिसाब से तीन हज़ार रुपये पर मंथ दिया जाएगा। चौथी हमारी घोषणा थी शहीदों के लिए। आप देखिए, शहीद के लिए देख लीजिए कि आज अग्निवीर योजना मोदी जी ने चालू की है। अभी कश्मीर के अंदर एक बेचारा जवान शहीद हो गया, पाँच साल नौकरी करने के बाद उसको क्या मिलता है, कुछ नहीं दे रही है। जिस तरह से हम लोगों ने शहीद की घोषणा करी है कि कोई भी शहीद, चाहे बॉर्डर पर लड़ता हुआ शहीद हो, चाहे पुलिस वाला हमारी रक्षा करते हुए अपने शहर में शहीद होता है, उसके परिवार के जीवन यापन के लिए एक करोड़ रुपए की राशि दी जाएगी।
जी
ये हमारी चौथी घोषणा थी। इस तरह से हम लोग, और बेरोजगारों के लिए आप देखिए बारह लाख नौकरी की हम लोगों ने गारंटी दी है। राजस्थान में देख लीजिए, आज किसान अपनी ज़मीन बेच के अपने बच्चों को पढ़ाता है और बच्चा जब पेपर देने जाता है तो पेपर लीक हो जाता है। अरे भाई क्या व्यवस्था है। तो हमारी जो बारह लाख लोगों को रोजगार की गारंटी है, ये हम लोग गारंटी दे रहे हैं। इस तरह की हम लोग गारंटियां दे रहे हैं और मुझे पूरी उम्मीद है। हाँ
बिल्कुल, तैयारी आपकी बड़ी है, लंबी तैयारी है, 200 सीटों पर चुनाव आपको लड़ना है। कांग्रेस और बीजेपी लगभग आजकल में लिस्टें जारी कर रही हैं। aam aadmi party की क्या तैयारी है, कब तक सूची आने वाली है और क्या जो तैयारियां हैं, कौन प्रत्याशी होगा, कौन सी विधानसभा क्षेत्र से कौन चुनाव लड़ेगा, इस पर पूरा एक्सरसाइज करके पूरा वर्कआउट किया जा चुका है?
हाँ देखिए, मैं लगातार छः महीने से राजस्थान के कोने कोने में घूम रहा हूँ। जब से मुझे जिम्मेदारी पार्टी ने दी है मैं लगातार जा रहा हूँ। अभी मैंने 25 दिन की लगातार कॉन्टिन्यूस यात्रा करी है। हम लोगों ने हर जगह जाकर अपने कैंडिडेटों का चयन किया है। हमारा जो कार्यकर्ता है, और हम लोग गांव में जाते हैं, हमारी एक खासियत है कि हम गांव में जाते हैं, वहाँ से लोग बागों से मिलते हैं, वहाँ का कोई समाज सेवी हो, वहाँ का कोई राजनीतिज्ञ हो, वहाँ का कोई एक, कोई भी एक युवा हो जिसके अंदर बदलाव की इच्छा है, जिसके अंदर हम देखते हैं ये कुछ परिवर्तन कर सकता है, तो हम लोग उसका चयन करते हैं। और लिस्ट की जो आप बात करें कि हम लोगों ने पूरी 200 विधानसभाओं में अपने प्रत्याशी चयनित कर लिए हैं। हमारी लिस्ट हम लोगों ने अपनी पीएससी को भेज दी है। पीएससी राजस्थान के अंदर अतिशीघ्र हमारी लिस्ट डिक्लेयर करेगी और मुझे उम्मीद है कि हमारी एक दो दिन में लिस्ट आ जाएगी और हम लोग पूरी 200 विधानसभा।
बेसिकली क्या क्राइटेरिया एक प्रत्याशी का आप मान करके चलते हैं, क्योंकि कांग्रेस और बीजेपी का पैटर्न अलग रहता है। मैं समझता हूं aam aadmi party का जो आम आदमी को खास आदमी बनाने की आपकी सोच है, एक आम आदमी को एक मंच देने की सोच है, तो उसमें कहीं ना कहीं जैसे चुनाव लड़ना है तो धनबल का उपयोग चुनाव में होता है, तो किस प्रकार का क्राइटेरिया आपका जो प्रत्याशी होगा वो आप वहां पर देख रहे हैं, जहां भी जिस भी विधानसभा क्षेत्र के लिए आप देख रहे हैं?
देखिए, हमारा तीन हमारी पार्टी के प्रत्याशी उम्मीदवार के चयन के क्राइटेरिया है। नंबर पहला, भ्रष्टाचारी नहीं होना चाहिए।
दूसरा अपराधी नहीं होना चाहिए, तीसरा व्यभिचारी नहीं होना चाहिए। तीन चीज़ें हम लोग बिल्कुल प्रायोरिटी में देखते हैं। मैं आप लोगों से वादा करता हूँ, आपके माध्यम से जनता से भी कहना चाहता हूँ कि हमारे जो भी प्रत्याशी घोषित होंगे, अगर उसके ऊपर किसी भी तरह का इन तीन आरोप लगे तो आप बेचक बताइएगा, हम उस प्रत्याशी को तुरंत हटा देंगे राजस्थान के अंदर से। और इसके अलावा हम लोग युवा लोगों को ज़्यादा मौका दे रहे हैं। हमारी जो पहली लिस्ट आ रही है, इसमें आप देखेंगे अच्छे व्यापारी आ रहे हैं, अच्छे समाज से भी आ रहे हैं, अच्छे डॉक्टर्स आ रहे हैं, अच्छे आईएएस अधिकारी आ रहे हैं और बहुत तो न्यायपालिका से जो रिटायर हो गए हैं उनके वो लोग भी आ रहे हैं। तो हम लोग एक, और महिलाओं के लिए देखिए अभी मोदी जी ने 33 परसेंट की घोषणा करी है। हम कहते हैं भाई 33 परसेंट क्यों, 50 परसेंट आप आरक्षण दीजिए, महिलाओं को समानता का अधिकार दीजिए। तो मैं महिलाओं से भी निवेदन करना चाहता हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में aam aadmi party से जुड़ें और किसी भी राजनीतिक दल से जुड़ें।
तो क्या मान के चलें, क्या aam aadmi party की जो लिस्ट आएगी उसमें 200 में से 190 महिला उम्मीदवार होंगी?
ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग कोशिश कर रहे हैं, अगर हमारे पास महिला प्रत्याशी आ रही हैं तो हमारे पास जितनी भी महिला प्रत्याशी आएंगी हम लोग उनको अपनी थ्री चीज़ जो हमारी होती है उसके तहत देख के और महिलाओं को मौका देंगे।
पार्टियां कांग्रेस हो बीजेपी हो, उनके पास में लंबी लिस्ट होती है, उनके पास में टिकट लेने वाले लोगों की खासी भीड़ रहती है, बायोडाटा देने वालों की एक एक विधानसभा सीट पे पचास पचास सौ सौ नाम होते हैं। aam aadmi party का कैसा रेस्पॉन्स आपको दिख रहा है? क्या लोग आपके पास आ रहे हैं या फिर आप जाकर के वहां पर ट्रेस आउट कर रहे हैं कि किसको अपन को चुनाव लड़ाना है?
देखिए, हमारी कुछ जो संभाग हैं, जैसे मैं गंगानगर संभाग की तरफ गया, आप देखिए हमारा, और हमारा अलवर संभाग है, हमारा भरतपुर संभाग है, जो संभाग दिल्ली से टच है उसमें ये चीज़ बहुत ज़्यादा है। हमारे एक एक विधानसभा में आठ आठ दस दस उम्मीदवार हैं, हमको भी चयनित करने में दिक्कत हो रही है उसमें। तो जनता एक विकल्प तो देख रही है और हम लोग, मतलब मेरा मानना है कि जिस तरह से चयन किया जाएगा वो एक आप लोगों के सामने एक उदाहरण होगा और पूरी ही 200 विधानसभा में हम अपने प्रत्याशी डिक्लेयर करेंगे।
बिल्कुल, अभी पार्टी ने लिस्ट जारी की बीजेपी ने, उसके बाद बगावत के सुर देखने को मिले, कांग्रेस की सूची भी आने वाली है, तो क्या aam aadmi party ऐसा विचार रखती है कि कांग्रेस और बीजेपी ने अगर किसी का टिकट काट दिया है, कद्दावर नेता है, अपना वर्चस्व रखता है इलाके में, तो क्या इसीलिए भी होल्ड पे है और उसमें अपडेट हो सकता है कोई भी अगर बागी भी है तो जो चर्चाएं आ रही है सूत्रों से जो जानकारी सामने आ रही है कि बागियों पर भी aam aadmi party की नज़र है?
देखिए, राजनीति में सभी आशाएं होती हैं देखिए, लेकिन मेरा मानना है, हम शुरू से कहते आ रहे हैं और हमारे राष्ट्रीय Arvind Kejriwal जी संयोजक साहब भी कहते हैं कि देखिए हर पार्टी में अच्छे लोग भी होते हैं, बुरे लोग भी होते हैं, ईमानदार भी होते हैं, बेईमान भी होते हैं।
अगर दूसरी पार्टियों में भी ईमानदार लोग हैं और उनका अपनी पार्टी में दम घुट रहा है, आज उन्होंने तो जैसे आज ही मैं अखबार में पढ़ता था, तीस तीस पैंतीस पैंतीस साल होने के बाद भी उनको मौका नहीं मिल रहा है, एक ही आदमी को तीन तीन बार चार चार मौका मिल रहा है। तो हम ऐसी बात नहीं है, अगर वो लोग आएंगे, एक आम आदमी आम आदमी बन के aam aadmi party ज्वाइन करते हैं तो aam aadmi party उनको भी मौका देगी।
माना जा सकता है कि उनके लिए भी दरवाजे खुले हैं aam aadmi party के?
बिल्कुल बिल्कुल, जो ईमानदार है, आम आदमी के हितों के लिए काम करना चाहता है, राजस्थान को भ्रष्टाचार मुक्त करना चाहता है, राजस्थान में किसानों के हित में काम करना चाहता है, राजस्थान में बेरोजगारी की समस्या को दूर करना चाहता है, और राजस्थान में जिस तरह से खनिज संपदा आप देख लीजिए कि राजस्थान में खनिज संपदा का अटूट भंडार है, लेकिन उसकी किस तरह से लूटपाट मची हुई है, उसको ख़त्म करना चाहता है, उस अच्छे प्रत्याशी का हम स्वागत करते हैं। aam aadmi party ज्वाइन करे और aam aadmi party से चुनाव लड़े।
बिल्कुल, कांग्रेस और बीजेपी ने युद्ध स्तर पर तैयारी शुरू कर दी है राजस्थान में। दोनों पार्टियों के प्रदेशाध्यक्षों ने भी दौरा कर लिया है, प्रधानमंत्री खुद दौरा कर रहे हैं, राष्ट्रीय अध्यक्ष दौरा कर रहे हैं। ऐसे में aam aadmi party के स्टार प्रचारक कब मैदान में उतरेंगे और कौन-कौन से वो चेहरे होंगे?
देखिए देखिए, aam aadmi party का स्टार प्रचारक आम आदमी होता है जो परिवर्तन की लड़ाई लड़ता है। देखिए देखिए मुझे बड़ा ताज्जुब होता है, आप देख लीजिए हिंदुस्तान के इतिहास में मैंने कभी भी नहीं देखा कि हमारे उपराष्ट्रपति दौरे करने के लिए आ रहे हैं। आप बताइए क्या प्रोटोकॉल रह गया है। तो ये चीज़ें हैं। तो जिस तरह की ये जो व्यवस्था हो रही है, जो जिस तरह से ये aam aadmi party को राजस्थान में रोकने की कोशिश की जा रही है, जिस तरह से aam aadmi party के खिलाफ साजिशें रची जा रही हैं, जिस तरह से aam aadmi party के नेताओं को जेल में डाला जा रहा है, हमारी संख्या बेशक कम है, हमारे आप देखिए तीन तीन को तो जेल में डाल दिया, लेकिन फिर भी हम घबराने वाले नहीं हैं। हमारे राष्ट्रीय संयोजक अरविंद जी कहते हैं कि जब पैसा और जुनून में लड़ाई होती है तो जुनून जीतता है, पैसा हारता है। हमारे प्रत्याशियों के पास पैसा बेशक कम होगा, संसाधन कम हो गए, लेकिन जुनून की कोई कमी नहीं है। हम पूरे जुनून के साथ राजस्थान के अंदर चुनाव लड़ रहे हैं और मजबूती के साथ लड़ेंगे। जितनी भी बड़ी ताकतें आ जाएं, चाहे कांग्रेस की हो चाहे भाजपा की हो, जनता ने इनको खूब मौका दिया है, जनता ने इनको खूब मौका दिया है और इन दोनों पार्टियों ने मिलकर राजस्थान को लूटा है। गठबंधन करके, वसुंधरा और अशोक गहलोत जी का जो गठबंधन है, उन्होंने दोनों ने मिलकर राजस्थान को लूटा है, राजस्थान की जनता के लिए काम नहीं किया है। तो मुझे पूरा विश्वास है aam aadmi party को इस बार अगर राजस्थान की मौका जनता मौका देती है और तो aam aadmi party मजबूती के साथ लड़ रही है। और मतलब मैं एक वाक्य बताता हूँ आपको, मैं एक गांव में गया था और मैंने आम Arvind Kejriwal का जिक्र किया, तो Arvind Kejriwal का नाम लेते ही आम आदमी के चेहरे पर एक मुस्कान आ जाती है।
जी,
वो ये साबित करती है कि इस बार राजस्थान के अंदर परिवर्तन होगा और aam aadmi party की सरकार बनेगी।
जिस प्रकार से चेहरा बनाया जाता है मुख्यमंत्री कौन होगा, तो क्या राजस्थान में इस प्रकार की तैयारी कर ली गई है कि अगर मान लीजिए कि पार्टी को बहुमत मिलता है तो ये हमारा मुख्यमंत्री का चेहरा होगा?
देखिए, हमारी पार्टी का सीधा सा कंसेप्ट है जो है ना कि आम आदमी ही मुख्यमंत्री का चेहरा होता है। पंजाब के अंदर भी हम लोगों ने जनता से वोट मांगा था एसएमएस के थ्रू, और आम आदमी जनता ने जिसको बताया उसको प्रधान मुख्यमंत्री का चेहरा बनाया गया। यही चीज़ हमने गुजरात के अंदर की थी। गुजरात के अंदर भी हमने जनता से पूछ के ही मुख्यमंत्री का चेहरा बनाया था, और राजस्थान के अंदर भी वही प्रक्रिया होगी। एक आम आदमी जो कोई भी हो सकता है, एक छोटे से गांव का रहने वाला हो सकता है, एक बेरोजगार हमारा साथी हो सकता है, एक किसान हो सकता है, जो हमारे आंदोलन में हमारे साथ कंधे से कंधा मिलाकर लड़ रहा है, वो राजस्थान के अंदर मुख्यमंत्री का चेहरा होगा।
बिल्कुल। नवीन जी, अंतिम सवाल मैं आपसे करना चाहूंगा। राजस्थान के चुनावी रण में आप जा रहे हैं, एक बार कांग्रेस एक बार बीजेपी का पैटर्न चला हुआ है, बड़ी चुनौती aam aadmi party के सामने है। aam aadmi party क्या किंग मेकर की भूमिका में जाना चाहेगी या फिर किंग बनना चाहेगी? अगर किंग बनती है तो आपका आम आदमी का चेहरा काम आएगा वहां पर। अगर किंग मेकर बन रही है ऐसी परिस्थिति, क्योंकि सब कुछ जायज है, चुनाव में कुछ भी हो सकता है, ऐसी स्थिति में अगर aam aadmi party को सरकार बनानी पड़ी, किसी भी पार्टी के साथ जाना पड़ा, तो कांग्रेस के साथ जाएंगे या बीजेपी के साथ जाएंगे?
देखिए, पहली बात तो मैं आपको कहना चाहूँगा, aam aadmi party जहां भी लड़ी है मजबूती के साथ लड़ी और सरकार बना के आई है। तो हम राजस्थान में भी मजबूती के साथ लड़ रहे हैं, हम सरकार बनाएंगे और हमारा मुख्यमंत्री इस बार राजस्थान के अंदर बनेगा।
बिल्कुल, हमारे साथ जुड़ने के लिए, समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया आपका। तो ये थे aam aadmi party के प्रदेश अध्यक्ष naveen paliwal जी, जिन्होंने बताया कि अभी भी दरवाजे खुले हैं, अभी भी aam aadmi party ने दरवाजे खोल रखे हैं, इंतजार किया जा रहा है कांग्रेस और बीजेपी की सूचियों का, और उसके बाद जो बागी चेहरे होंगे, निर्विवाद होंगे, जो aam aadmi party के क्राइटेरिया पे खरे उतरते हैं, उनके लिए आम आदमी ने दरवाजे खोल रखे हैं। पूरे दमखम के साथ चुनाव मैदान में आम आदमी जाने वाली है। खास मुलाकात में फिलहाल के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।